Hello friends, welcome back to my channel. आगे हम लोग और एक नई वीडियो लेके दोस्तों आज जिस हम बात करेगा B T C S C Bihar staff nurse recruitment 2024 का तरफ से, जो कि देख सकते हैं आप लोग बहुत सारा वैकेंसी के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन जारी किया। सो अपकमिंग जो वैकेंसी है बिहार का तरफ से, जो कि स्टाफ नर्स के लिए बहुत अच्छा वैकेंसी है, नौ हज़ार दो सौ उनानबे पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी करने वाला है बिहार पोस्ट गवर्नमेंट का तरफ से। सो जो लोग इसमें अप्लाई करना इच्छुक है पूरा वीडियो को लास्ट तक देखिए, हम ए टू जेड पूरा शेयर करेगा इस वैकेंसी और डिटेल्स के बारे में, ठीक है। पहला तो यहाँ पे देखिए B T S C staff nurse vacancy 2026 का तरफ से बिहार टेक्निकल सर्विस कमीशन का तरफ से जो कि अनाउंसमेंट होने वाला है ई सी आर दो हज़ार छब्बीस का तरफ से जो नोटिफिकेशन ऑफिशियली बहुत जल्दी आप लोग को मिल जाएगा, उसके डिटेल्स हम आपको शेयर करने वाला है। इसमें स्टाफ नर्स के लिए और ट्यूटर पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी करने वाला है। इंटरेस्ट कैंडिडेट आप लोग इस पोस्ट में अप्लाई कर सकता है। पूरा डिटेल्स हम आपको एलिजिबल क्राइटेरिया और पोस्ट डिटेल्स हम आपको शेयर करने वाला है, ठीक है। सो नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद इसमें हम बात करेगा G N M B S C nursing दोनों इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है, ठीक है। सो बहुत अच्छा पोस्ट है, सेंट्रल को सॉरी सरकारी नौकरी के लिए आप लोग जो लोग वेट कर रहे हैं उन लोग के लिए बहुत अच्छा मौका है स्टाफ नर्स के लिए बिहार की तरफ से। सो फिलहाल इसमें बहुत जल्दी वैकेंसी के लिए जारी करने वाला है। सो आप लोग तैयारी हो जाए। यहाँ पे देखिए बिहार टेक्निकल सर्विस कमीशन का तरफ से पोस्ट जारी करने वाला है। सो पहले तो हम बात करेगा यहाँ पे देखिए नाम और पोस्ट ऑर्गेनाइजेशन कर रहा है Bihar technical service commission B T C S C का तरफ से रहेगा। नेम ऑफ पोस्ट में देखिए स्टाफ नर्स एंड ट्यूटर रहेगा और टोटल जो नंबर ऑफ पोस्ट रहेगा नौ हज़ार दो सौ निन्यानबे वैकेंसी रहने वाला है, ठीक है। अप्लाई मोड में आप लोग ऑनलाइन ऑनलाइन में आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एग्जामिनेशन नेम रहेगा B T S C notification 2026 का तरफ से रहेगा, ठीक है। उसके बाद जॉब लोकेशन रहेगा बिहार स्टेट से, जो एडवर्टाइज नंबर अभी तक फिलहाल जारी नहीं किया, जैसे आप लोग को मिलेगा हम आपको शेयर करेगा। पोस्ट कैटेगरी में जॉब्स इन बिहार रहेगा। स्टार्टिंग डेट अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगा, लास्ट डेट अपडेट सुन बता रहा है, ठीक है। एग्जाम आप लोग ऑफलाइन में इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जॉब कैटेगरी में सरकारी नौकरी मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग को जो ऑफिशियल वेबसाइट है B T S C B H I S N I C में जाकर आप लोग सर्च कर सकते हैं। उसके बाद आप लोग W W Pariksha dot in N I C dot in में जाकर चेक कर सकते हैं। B T S C staff nurse tutor recruitment के लिए जो लोग एसेंशियल क्वालिफिकेशन मांगा है स्टाफ नर्स के लिए देखिए एप्लीकेशन जो स्टाफ नर्स है इसमें सक्सेसफुल आप लोग को जी एन एम कंप्लीट रहना ज़रूरी है। एग्जाम होल्डर रजिस्ट्रेशन बिहार की तरफ से रहना ज़रूरी है। उसके बाद आप लोग को ट्यूटर का तरफ से आप लोग को एमएससी नर्सिंग और बीएससी नर्सिंग कंप्लीट रहना ज़रूरी है। उसके बाद अलोंग टू इयर्स का एक्सपीरियंस भी साथ में रहना ज़रूरी है ट्यूटर जो लोग पोस्ट में अप्लाई करें उन लोग के लिए। उसके बाद एज लिमिटेड क्या रखा है, मिनिमम एज जो रहेगा इक्कीस साल ओल्ड ईयर और मैक्सिमम में थर्टी सेवन ईयर तक रखा है, ठीक है। उसके बाद एज रिलेवेशन तो गवर्नमेंट का जो रूल्स होता है उसके हिसाब से आप लोग को रहेगा। एप्लीकेशन फ़ी में यहाँ पे देखिए जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए दो सौ रुपया लगेगा। S C S T P H candidate के लिए पचास रुपया लगेगा फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। All candidate female candidate fifty रुपया बिहार डेमोक्रेसी का तरफ से रहेगा, ठीक है। उसके बाद नीचे आता है, नीचे आने के बाद आप लोग को net banking, credit card, debit card से आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी स्लिप में आप लोग को जो स्टाफ नर्स के ग्रेड ए मिलेगा, इसमें आप लोग को जो सैलरी मिलेगा thirty seven sorry thirty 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 four thousand के आसपास सैलरी मिलेगा। ग्रेड ग्रेड में अलाउंस भी मिलेगा साथ में, ठीक है। ट्यूटर का जो कि आप लोग को नौ हज़ार तीन सौ प्लस से लेके चौंतीस हज़ार के आस आठ सौ के आसपास ग्रेड ग्रेड आठ सौ रुपया मिलेगा, ठीक है। जो पोस्ट कैटेगरी में आप लोग को ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेगा, इसमें वैकेंसी डिटेल्स यहाँ पे दे दिया, सो अच्छे से एक बार देख लेना। स्टाफ नर्स के लिए जनरल के लिए दो हज़ार चार सौ अठानबे पोस्ट रहेगा, ई डब्ल्यू एस के लिए छः सौ पच्चीस पोस्ट रहेगा, एस सी के लिए दो दो हज़ार छत्तीस पोस्ट रहेगा, एस टी के लिए नाइन्टी सिक्स पोस्ट रहेगा, ओ बी सी के लिए दो हज़ार तीन सौ अस्सी पोस्ट रहेगा, बी सी के लिए जो देखिए यहाँ पे जो फीमेल कैंडिडेट रहेगा, फीमेल कैंडिडेट के लिए भी सेम रहेगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ट्यूटर के लिए जो पोस्ट रहेगा सिक्सटी सिक्स पोस्ट रहेगा, ई डब्ल्यू एस के लिए सिक्सटीन, एस सी के लिए ट्वेंटी नाइन, एस टी के लिए जीरो वन और ओ बी सी के लिए थर्टी वन, बी सी के लिए ट्वेंटी रहेगा, ठीक है। टोटल जो कुल मिलाकर नौ हज़ार के आसपास वैकेंसी हो रहा है, ठीक है। उसके बाद हम बात करेगा इसमें जो एग्जाम डेट होगा, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट और यहाँ पे लास्ट डेट जैसे पब्लिश होगा हम आपको फिलहाल शेयर करने वाला है, ठीक है। सो आप लोग मेरे इस चैनल में साथ बने रहिए, हम अपडेट करते रहेगा, इसका जैसे इन्फॉर्मेशन मिलेगा हम आपको शेयर करने वाला है, ठीक है दोस्तों। प्रीवियस जो ऑनलाइन डेट होगा जैसे इन्फॉर्मेशन मिलेगा हम आपको शेयर करेगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग को ऑफिशियल जो वेबसाइट है इसमें जाके आप लोग चेक कर सकते हैं, ठीक है। सो कुछ भी डाउट हो नीचे कमेंट में जरूर बता, हम जरूर आप लोग को सहायता करेगा। नोटिफिकेशन ओल्ड नोटिफिकेशन जैसे आप लोग का है उसके हिसाब से आप लोग फॉलो कर सकते हैं। सो नीचे जो जो नेक्स्ट ईयर का एग्जाम होता है उसके केयरफुल हिसाब से आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। थैंक यू वॉच करने के मिलता है और एक नया वीडियो लेकर जल्दी आप लोग के लिए हाजिर होंगे।